नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ श्वेता। Bihar के शिक्षा मंत्री की जीभ काटने वाले को 10 करोड़ का इनाम मिलेगा, ये ऐलान हम नहीं बल्कि यूपी के अयोध्या के महंत परमहंस ने किया है। उनका कहना है कि जो भी विवादित बयान दिया है शिक्षा मंत्री ने, Bihar के शिक्षा मंत्री chandrasekhar सिंह ने, उसे उसे लेकर के वो माफी मांगे और अपना बयान वापस ले, वरना वो उनकी जीभ काटने वालों को 10 करोड़ का इनाम देंगे। बता दें कि एक समारोह के दौरान Bihar के शिक्षा मंत्री ने रामचरितमानस को लेकर एक विवादित बयान दे दिया, जिसके बाद से Bihar ही नहीं बल्कि देश भर की राजनीति गर्मा गई है। कई धर्मगुरु की प्रतिक्रिया भी आनी शुरू हो गई है। आइए देखते हैं आखिर क्या कुछ कहा है Bihar के शिक्षा मंत्री ने उस बयान में। Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर chandrasekhar सिंह रामचरितमानस को लेकर एक बयान दे दिया है, जिसके बाद से राजनीति पूरी तरह से गर्मा गई है। नेताओं से लेकर धर्मगुरुओं तक कड़ी आपत्ति दर्ज कराई गई है। उत्तर प्रदेश के अयोध्या के प्रसिद्ध महंत जगत गुरु आचार्य परमहंस ने शिक्षा मंत्री के बयान पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि रामचरितमानस पर इस तरीके का बयान देना कहीं से भी सही नहीं है। उन्होंने कहा है इसे पूरे देश को आहत है। परमहंस महाराज ने कहा है कि शिक्षा मंत्री को इस बयान पर माफी मांगना चाहिए। माफी नहीं मांगने पर उनकी जीभ काटने वालों को वो 10 करोड़ रुपए का इनाम देंगे, ऐसी उन्होंने घोषणा की है। आपको बता दें, शिक्षा मंत्री प्रोफेसर chandrasekhar सिंह ने रामचरितमानस पर बोलते हुए कहा था कि रामचरितमानस ग्रंथ समाज में नफरत फैलाने का वाला ग्रंथ है। यह समाज में दलितों, पिछड़ों और महिलाओं को पढ़ाई से रोकता है, उन्हें उनका हम दिलाने से रोकता है। मनुस्मृति ने समाज में नफरत का बीज बोया है, फिर उसके बाद रामचरितमानस ने समाज में नफरत पैदा की। आज के समय गुरु गोलवलकर की विचार समाज में नफरत फैला रही है। मनुस्मृति को बाबा साहब अंबेडकर ने इसलिए जलाया क्योंकि वो दलितों और वंचितों के हक छीनने की बात करते थे। आपको बता दें, दरअसल Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर chandrasekhar ने नालंदा खुला विश्वविद्यालय के 15वें दीक्षांत समारोह में शामिल हुए थे, जहां उन्होंने छात्र से संबोधित करते हुए रामचरितमानस और मनुस्मृति पर अपनी बात रखी थी। इसी दौरान उन्होंने रामचरितमानस को नफरत फैलाने वाला ग्रंथ बता दिया। उन्हें इसके बयान के बाद से प्रदेश समेत देश भर से प्रतिक्रिया आनी शुरू हो गई है। इसी क्रम में आचार्य परमहंस ने शिक्षा मंत्री को बर्खास्त करने की मांग की है और कहा है कि शिक्षा मंत्री को माफी मांगनी चाहिए। वहीं माफी नहीं मांगने पर उनकी जीभ काटने वालों को ये 10 करोड़ का इनाम देंगे, ऐसा ऐलान कर रहे हैं। आपको बता दें कि Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर chandrasekhar सिंह ने रामचरितमानस को लेकर के एक विवादित बयान दे दिया है, जिसे लेकर के पूरी राजनीति गर्मा गई है। साथ ही साथ कई धर्मगुरुओं की प्रतिक्रिया आनी शुरू हो गई है। आपको बता दें, ऐसे धर्म वाले विवाद बयान देने के बाद से हर जगह हलचल मच जाती है और इसी तरह अभी भी पूरे देश भर में रामचरितमानस के दिए बयान को लेकर के हलचल मची हुई है। ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आपने हमें यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही करें। साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।